यही दिनों से महराज़ चिकन आंदोल कर रहे हैं, मराठों को इत्यास दे के उनुरों धंको बढ़ा है, तो मराठा आंदोल धन्यवाद, आरक्षिन महिलाओं के आरक्षिन का जो बिल है, पहले तो इस पार्लेमेंट में जितनी भी हमारी महिला रिप्रेजेंटेटिव हो के जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनका दिल से नमन करना चाहूंगी, और आज जितनी महिलाओं के सदन में हैं, जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनका सभी का में दिल से नमन और अभी नंदन भी करना चाहूंगी, बेनी वाले बया, बया, मागला मेंबर इस प्रिकिंग प राजेस्तान के एलेक्षन है हनुमान बेनी वाले भाईया हमको सभी को पता है नावनी दी प्लीज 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 तरट अगें विपीन ही वस देर जो इस टॉप अगें तो इस पार्लेमेंट में जितनी भी मैला हैं हमारी आज सब चर्चा कर रही हैं आरक्षन होना है होना चाहिए हम सभी की इच्चा है सभी मैलाओं की इच्चा है पर ये बात भी सच है हमारे से जादा पुर्षों की इच्चा है ऐसा नहीं है कि पुर्षों की इच्चा नहीं है कि हमारा आरक्षन इस पार्लमेंट में आना चाहिए उसका सबसे बड़ा उधारन अगर कोई देता है तो देश के प्रधान मंत्री देते हैं कि उनकी जो इच्छा, उनका जो सपना है कि महिला equally में ट्रीट हूँ, उनका सिर्फ भाशन में मान सम्मान ना हो, उनके अधिकारों के लिए भी, उनका बिल ये पार्लमेंट में आना च इप्रेजिंटेटिव बन के आई हैं, सुस्मा स्वराज जी हो, जैल अलीता जी हो, बंगाल की अब की मुख्यमंत्री मंता बैनर जी हो, और मायावती जी हो, ये सभी महिलाएं अपने अधिकार से लड़कर, किसी ने अभी बहुत अच्छा का कि बहुत सारे पुर्षों के सामने लड़कर, महिला यहां तक पहुंचती है, इसमें कोई भी, गलत एक भी शब्द नहीं, बहुत सारे चुनोतियों को सामना करके, हम महिला यहां तक लाती हैं, पर कई opposition के नेताओं ने अभी बोलते हो हैं, मैंने सुना, कि पहला महाराष्ट्र हो, या बंगाल हो, और other states में भी, हमने आरक्षन लाया है, हम एक लड़की हैं, या हम एक चाइड हैं, ऐसा बोलते हो हैं, मैंने अभी कई मेरे मेंबर और पार्लमेन को सुना है, बहुत खुशी होती है, कि ऐसे निरने भी बड़े लीडर्स ने अपने परिवार से शुरुआत की, और हमारे कई आरक्षन, जिल्ला परिशवत, ग्राम पंचायत, जितनी भी हैं, उसमें आरक्षन हमें मिला गया है, पर मेरा एक सवाल भी रहेगा सर, कॉंग्रेस पक्ष ने, आज सोनिया गांदी जी ने समर्थन दिया, उन्होंने का ये सपना हमारा था, हमने ये बिल लाया था, तो मुझे उनसे भी एक प्रश्ण पूछना है, कि 27 सालों में, अगर ये आपकी इच्छा थी, आपका सपना था, तो 27 वर्षों में, आप ये पूर्न क्यों नहीं कर सके, मोदी जी की सरकार को सिर्फ 9 वर्ष होएं, 9 वर्ष में उन्होंने महिला के लिए, अधिकारों के लिए ये बिल भी लाया, पेश भी किया, और हम महिलाओं को, ये देश की महिलाओं को इतना confident भी है, कि आज वो बिल पास भी होगा, और पूरी देश की जनता और महिला जितनी है, वो ये आवाज सुन रही है, कि मोदी जी ने सिर्फ मतदान का इस्तमाल महिलाओं का नहीं किया, म महिला से शुरुबात करते हैं, भारत माता की जै बोलते हैं, तो महिलाओं के नाम से जैजेकार होती है, पर आज तक दुरभाग्य है इस पार्लमेंट का और हमारी पूरे सधन का, कि आज तक महिलाओं के नाम का इस्तमाल सिर्फ राजमीतिक मंचों पे किया गया, पर उन्ह अधिकार देने की बात किसी नहीं नहीं की, इतनी मंचा अगर सपस्च थी, तो महराष्ट्र की बात करते समय, जब हम आरक्षिन की बात करते हैं, तो इनको ये भी उत्तर देना पड़ेगा, कि आज तक महिलाओं नहीं कभी मुख्यमंत्री का पद उन्हें कभी दिया गया, नहीं उपमुख्यमंत्री का पद दिया गया, इन्होंने ये भी उत्तर देना चाहिए, अगर महिलाओं पे इतना प्यार और विश्वास है, तो आज महराष्ट्र में, आज तक महिलाओं पे इतना विश्वास क्यों नहीं दिखाया गया, सिर्फ शदों में विश्वास, सि मुझे लगता है महिलाओं का इस्तमाल आस्तक किया गया है मतदानों के द्वारा, पर मोधी जी ने हमारी भावना है, हमारी ऐसा नहीं है, कि महिलाओं को आरक्षन मिलेगा तभी हम लड़के पार्लमेंट में आएंगे, नहीं सर, हमारे ग्रेड लीडर्स ने, हमारे पर आदा सुनना चाहिए, जिनोंने साट वर्ष राज किया और महिलाओं के सिर्फ मतदान का अधिकार यूज किया, बाकी महिलाओं के लिए कभी कुछ नहीं किया, तो मुझे लगता है कि ये सर, प्लीस कंगोड, प्लीस कंगोड, प्रेजिडन आप अड़री स्पोकन माड आई जिजव, आई रमाई, सावीतरी ने जिनोंने हमको सिक्षन का अधिकार दिया, सिक्षा का अधिकार, सिक्षन का अधिकार दिया, सर, डॉक्टर बाबा साह बंबेटकर ने जिनोंने मतदान का अधिकार दिया, आज ये पारलमेंट मोदी जी के द्वारा, हमें हमारा अ प्रशाओना हमने साड़े चार वर्षों में ये पार्लमेंट में सबने महसूस किये महिलाओने जिस तरीके से एक नई सांशत को आपने मौका दिया हर बात अपने विचारियां रख कर हमें चांस दिया कि आगे बढ़िया हम तुमारे साथ है इस तरीके का विश्वाश इस प अभी मान तुम हो दिल अपना कभी ना दुखाना उस विधाता का विधान तुम हो और सर को दिल से में धन्यवाद करूंगी कि हम जैसी नॉर्मल फैमिली से बैक्ग्राउंड से आने वाले समय में बहुत मौकां